पहले के वीडियो में हमने जाना कि किस तरह से हम सेटिंग ऑप्शन को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे मशीन मेन्यू के ऑप्शन को। मशीन मेन्यू में पहला जो इसने हमें ऑप्शन दिया है इसको न्यू। न्यू ऑप्शन से हम मशीन क्रिएट कर सकते हैं, जैसा कि हम पहले भी कर चुके हैं। इस बार हम एक मशीन क्रिएट करें, लेकिन हम एक्सपर्ट मोड में जाके हम इसे क्रिएट करेंगे। तो मशीन का नाम आप दे सकते हैं, जैसा कि मैंने मशीन का नाम दिया सर्वर ट्वेल्व। मशीन की लोकेशन आप देख सकते हैं, इसने रूट यूजर की होम डायरेक्टरी में एक फोल्डर बनाया है virtualbox वीएम्स। इस फोल्डर में इस मशीन को वो मेंटेन करेगा या एक सब फोल्डर बनाएगा जिसमें इस मशीन की सारी फाइलें होगी। हम ओ एस टाइप सेलेक्ट करते तो हम माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ के साथ इसे कंटिन्यू करने वाले। वर्जन के लिए हम सर्वर दो हज़ार बारह को सिलेक्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि एक ही विंडो पर इसने हमें मशीन का नाम भी ले लिया, मशीन का टाइप भी ले लिया, वर्जन भी ले लिया और एज वेल एज रैम की साइज़ भी आप इसी विंडो पर दे सकते हैं। तो करीबन हम चार जी बी के आसपास इसे साइज़ देने वाले। एक हार्ड ड्राइव आपको अटैच करनी है, हम एक वर्चुअल हार्ड ड्राइव क्रिएट करना चाहते हैं। इस हार्ड ड्राइव की साइज हम पचास जी बी दे देते हैं और इसे क्रिएट कर लेते हैं। हमने यहाँ पे बी डी I format लिया है as well as dynamic allocate size के साथ हम इसे कंटिन्यू कर रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा मशीन क्रिएट हो चुका है। हम राइट क्लिक करके इसे फाइल मैनेजर में ओपन करते आप देख सकते हैं मशीन हमारी क्रिएट हो चुकी है और उसकी फाइल भी अवेलेबल हो चुकी है। इसी मशीन को हम रिमूव करके देखते हैं। मशीन पे हम राइट क्लिक करेंगे, हमें ऑप्शन मिलेगा रिमूव। इस रिमूव में इसने हमें दो ऑप्शन अवेलेबल है। पहला ऑप्शन है रिमूव ओनली। रिमूव ओनली से क्या होगा कि मशीन तो अवेलेबल रहेगी बट virtualbox के जो मशीन सेक्शन है यहाँ से वो मशीन रिमूव हो जाएगी। आप देख सकते हैं मशीन सेक्शन से मशीन हमारी हट चुकी है, लेकिन मशीन की जो फाइल्स है हमारे पास वो अब भी अवेलेबल है। एडमिस हम चाहे तो इसे ऐड कर सकते हैं। अब ऐड करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका कि आप मशीन के अंदर ऐड ऑप्शन में जाइए। ऐड ऑप्शन से आपको मशीन जहाँ भी आपने स्टोर करी होगी उस लोकेशन पे आपको ब्राउज करना होगा। आप देख सकते हैं मेरा जो मशीन है वो मुझे अवेलेबल हो रहा है। हम इस मशीन को ओपन कर सकते हैं। It means आपने जब मशीन को रिमूव करा था तो केवल वो मशीन आपके मेन्यू से रिमूव हुआ था, लेकिन मशीन की फाइल्स अवेलेबल थी। अब मशीन को रिमूव करने के दूसरे तरीके की हम बात करते तो राइट क्लिक करके हम इसे रिमूव करेंगे। रिमूव में इसने अगला जो ऑप्शन हमें दिया है डिलीट फाइल्स। अब डिलीट फाइल करने से क्या होगा, मशीन आपकी परमानेंट रिमूव हो जाएगी। It means आपने जब मशीन क्रिएट करी थी तो उसका एक फोल्डर बना था जिसमें मशीन्स की फाइल अवेलेबल थी। आप देख सकते हैं कि वो फाइल और वो फोल्डर दोनों ही अब डिलीट हो चुका है। अगले ऑप्शन पर हम चलते हैं। अगला जो ऑप्शन है इसको ऐड। ऐड ऑप्शन अभी हमने समझा कि किस तरह से मशीन को ऐड हम कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं। ऐड ऑप्शन हम एक और तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सपोज मान लीजिए आपने किसी मशीन को किसी वेबसाइट से डाउनलोड करा है, उस वेबसाइट से जो हमने मशीन का फोल्डर डाउनलोड करा है उसके अंदर हमें तीन फाइलें मिलेगी।
पहली होगी बी डी I file, दूसरी होगी वर्चुअल बॉक्स फाइल। उस वर्चुअल बॉक्स फाइल को आपको यहाँ से देना है, जिससे वो मशीन आपके इस वर्चुअल बॉक्स के मेन्यू में अपेयर हो जाएगी। मान लीजिए मैंने एक मशीन डाउनलोड करा है, मैं उसे किस तरह से ऐड करता हूँ मैं आपको बता रहा हूँ। जहाँ भी मशीन आपने डाउनलोड करके रखा हो उस लोकेशन पे हम चलते हैं। उस लोकेशन पे जाने के बाद आपको मशीन का एक सब फोल्डर मिलेगा, उस फोल्डर में आपको जाना है। उस फोल्डर में आपको एक फाइल मिलेगी, उस फाइल का जो एक्सटेंशन होगा डॉट बी बॉक्स होगा। इस बी बॉक्स एक्सटेंशन को आपको ओपन करना है। उससे होगा ये कि वो मशीन आपके मेन्यूज़ में अवेलेबल हो जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने सेंटोएस मशीन को यहाँ पे ऐड किया है। आगे हम चलते हैं। अगला जो ऑप्शन है सेटिंग, हम पहले ही इसे डिस्कस कर चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये प्रीवियस वीडियो में हमने इसे डिस्कस किया था। चलिए अगले ऑप्शन पे हम चलते हैं। मशीन में जो अगला ऑप्शन है इसको क्लोन। पहले ये समझिए कि क्लोन हम क्यों करते हैं। पहली चीज़ तो ये होती है कि कई बार हमें रिक्वायरमेंट होता है कि हम एक से ज़्यादा मशीन्स को यूटिलाइज़ करना चाहते। हमने एक मशीन को कॉन्फ़िगर कर दिया है, बट हमें सेम कॉन्फ़िगरेशन के साथ एक और मशीन की रिक्वायरमेंट है। जैसा कि आप देख सकते हैं एक एक्स पी हमने इंस्टॉल किया है, बट हमें एक और एक्स पी की रिक्वायरमेंट है। तो हम वापस से एक न्यू मशीन क्रिएट करके उस पर इंस्टॉलेशन और कॉन्फ़िगरेशन करना नहीं चाहते। इस केस में हम क्लोन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं क्लोन पर क्लिक करता हूँ, ये मुझे एक क्लोन मशीन का नाम पूछ रहा है। आप जो भी नाम देना चाहे दे सकते हैं। तो हम इसे X P service pack two hyphen two हम इसे नाम दे देते हैं। आप मशीन का लोकेशन देख सकते हैं, किस लोकेशन पे ये मशीन को क्लोन करेगा। आप चाहे तो हार्डवेयर के साथ क्लोन कर सकते हैं। नेम जो होगा मशीन का उसके साथ वो क्लोन हो जाएगा, डिस्क नेम सेम रहेगा और hardware U U I D भी सेम रहेगी। हम चाहते हैं कि दोनों यूनिक रहे, तो आप इसे अनचेक कर लें। हम नेक्स्ट करते हैं इसे। जैसा कि आप देख सकते हैं दो ऑप्शन इसने हमें दिए। पहला दिया है फुल क्लोन। फुल क्लोन में क्या होगा कि एक और डुप्लीकेट मशीन वो क्रिएट कर देगा जिसका पहली मशीन से किसी तरह का कोई लिंक नहीं होगा। जबकि लिंक क्लोन में क्या होगा कि एक मशीन वो क्रिएट करेगा बट उस मशीन को वो लिंक एक्चुअल मशीन से ऑलवेज करके रखेगा। It means एक न्यू स्नैपशॉट वो क्रिएट करेगा और उस नई मशीन के साथ उसे लिंक कर देगा। हम ऐसा नहीं चाहते, हम उसे फुल क्लोन करना चाहते, तो हम फुल क्लोन के साथ इसे कंटिन्यू करते। आप देख सकते हैं उसने एक क्लोन मशीन हमारे लिए क्रिएट कर दिया है। एक्सपी के अंदर जो हार्ड ड्राइव हमारी यूज़ हो रही थी वो आप देख सकते हैं। आप चाहे तो इसकी एक्चुअल साइज भी देख सकते हैं। वैसे ही जो हमने क्लोन मशीन यूज़ करा है उसमें भी उस मशीन का आप एक्चुअल साइज देख सकते हैं, सेम साइज है बट डिफरेंट लोकेशन पर। हम इसे ओके करते। अब इसी मशीन का हम एक और क्लोन क्रिएट करते हैं। इस बार हम इसका नाम क्लोन आईफोन थ्री देते हैं।
और हम इसे लिंक क्लोन करने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसने एक और क्लोन मशीन हमारे लिए क्रिएट कर दिया है। इसकी भी हम प्रॉपर्टीज़ पे जाके देखते हैं तो इसने एक हार्ड ड्राइव यूज़ करा है, बट ये जो हार्ड ड्राइव है, पहले जो हमने मशीन क्रिएट करी थी एक्चुअल मशीन जिसको हमने यूटिलाइज करा है, उसी को इसने लिंक करा है, एक नई हार्ड ड्राइव नहीं लगाई है। It means एक इसी मशीन को उसने क्लोन करा है और उसी मशीन का हार्ड ड्राइव इसने लिंक करा है और एक स्नैपशॉट इस मशीन के लिए उसने क्रिएट कर दिया है। It means आप एक्चुअल मशीन को रिमूव करेंगे तो ये मशीन भी काम नहीं करेगी। चलिए अगले ऑप्शन पे हम चलते हैं। अगला ऑप्शन है मूव। इस ऑप्शन से क्या होता है कि आप चाहते हैं कि आपकी जो मशीन है वो अनदर लोकेशन पर स्विच हो जाए, तो हम इसे कर सकते हैं। तो पहले तो आप मशीन की लोकेशन देख सकते हैं कि मेरी मशीन एक्चुअल में अभी स्टोर किस लोकेशन पर है। तो रूट के अंदर डाउनलोड्स के अंदर मैंने इसे अभी स्टोर किया हुआ है। आप चाहे तो इसे फाइल मैनेजर में ओपन कर ले। आप देख सकते हैं कि मेरा जो एक्सपी है वो किस लोकेशन पर है। हमें इस लोकेशन से इसे स्विच करके होम के अंदर वीबॉक्स नाम का एक फोल्डर है, उस लोकेशन पे हमें इसे स्विच करना है। तो उसके लिए हम इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। तो हम मूव ऑप्शन को यूज़ करेंगे। जिस भी लोकेशन पे स्विच करना चाहे उस लोकेशन को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे होम के अंदर हम चाहते हैं वीबॉक्स के अंदर ये स्विच हो जाए, तो आप देख सकते हैं कि जो एक्चुअल मशीन हमारी थी उसका लोकेशन होम के अंदर वीबॉक्स के अंदर आ चुका है, उसकी सारी फाइल्स अवेलेबल है। अब यदि आप इसकी डिटेल ओपन करके देखना चाहे तो देख सकते हैं फाइल मैनेजर के अंदर। अब हमने इसकी लोकेशन को स्विच कर दिया है। चलिए हम अगले ऑप्शन पर आते हैं। अगला जो ऑप्शन है is called export. अब क्या होता है कई बार कि हम ये चाहते हैं कि हमने जो मशीन कॉन्फ़िगर करी है उस पर जो भी हमने इंस्टॉलेशन करा है उसका एक बैकअप हम बना कर रख लें, या फिर हम ये चाहते हैं कि जो भी मशीन हमने क्रिएट करी है उसे हम अनदर पीसी पर स्विच कर लें। आप बोल सकते हैं कि एक्चुअल मशीन पर जो भी हमने वर्चुअल मशीन क्रिएट करा है उसे हमें अनदर यूजर्स के साथ शेयर करना है या हमारे फ्रेंड्स के साथ हमें शेयर करना है। तो उस समय हम इस एक्सपोर्ट ऑप्शन को यूज़ करते हैं। हम एक्सपोर्ट पर आगे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ हमें जो सिलेक्ट करना है एक्सपोर्ट के इसने तीन वर्जन हमें दिए। हम ओपन वर्चुअलाइजेशन फॉर्मेट को सिलेक्ट करते, टू पॉइंट ज़ीरो इसका वर्जन हमने सिलेक्ट किया है। उसके बाद आपसे ये कहा जा रहा है कि आप लोकेशन बताइए कि किस लोकेशन पर O B A file, it means जो भी मशीन है आपकी उसकी एक सिंगल फाइल ये क्रिएट कर देगा जिसका एक्सटेंशन होगा डॉट ओ बी ए। उस ओ बी ए फाइल को हम किसी भी मशीन पे ले जाकर इंपोर्ट करा सकते हैं। हम चाहते हैं कि इस लोकेशन पे वो एक फ़ाइल क्रिएट कर दे, हम इसके साथ इसे नेक्स्ट करते हैं।
आप देख सकते हैं मशीन का जो भी हमने नाम दिया है, हम इसे एक्सपोर्ट करते हैं। उससे ये होगा कि जो भी चीज़ें आपने सेटअप करा होगा उन सभी चीज़ों को ये एक्सपोर्ट कर देगा। It means आपने जो भी मशीन के अंदर ओ एस इंस्टॉल किया है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए, या मशीन की जो भी आपने सेटिंग में जाके कस्टमाइज सेटिंग करा है, उन सभी सेटिंग को लेकर एक ओ बी ए फाइल बना देगा। अब देखिए क्या होगा कि आप जब अनदर पी सी पर जाएंगे तो इस मशीन को हम इंपोर्ट करेंगे। इंपोर्ट करने से ये होगा कि पर्टिकुलर मशीन जो आपके पास थी, जिस कॉन्फ़िगरेशन के साथ थी, जो भी आपने सेटिंग में ऑप्शन को कस्टमाइज़ किया था, वही सारे ऑप्शन सामने वाले पीसी पर भी अवेलेबल हो जाएंगे। हमारा जो एक्सपोर्ट विजार्ड था वो कंप्लीट हो चुका है। इसने हमारे लिए एक सिंगल फाइल क्रिएट कर दी है। अब क्या होगा कि इस फाइल को आप अपने फ्रेंड के साथ आप शेयर कर ले, किसी भी तरह से आप शेयर कर सकते हैं। आप जब भी वो इस फाइल पर डबल क्लिक करेगा तो आपकी जो मशीन है वो उसे भी अवेलेबल हो जाएगी। जैसा कि हम देख सकते हैं कि हमारे पास ये मशीन अभी अवेलेबल है। हम इसे रिमूव कर देते हैं डिलीट फाइल के साथ। अब हम इस ओ बी ए फाइल पर आके डबल क्लिक यदि हम करेंगे तो एक मशीन वो हमारे लिए ऐड कर देगा। जैसा आप देख सकते हैं वो सारी सेटअप के साथ जो प्रीवियसली हमने सेटअप किया था उसी के साथ ये इंपोर्ट कर देगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमें मशीन वापस से अवेलेबल हो चुकी है। एक तरह से ओ बी ए फाइल हमारी मशीन का बैकअप भी हो सकता है कि हम इस तरह से एक सिंगल फाइल में उसे बैकअप की तरह यूटिलाइज कर सकते हैं। अगले ऑप्शन पर हम आते हैं। अगला जो ऑप्शन है हमारे पास रिमूव, हम इसे डिस्कस कर चुके हैं कि हम किस तरह से मशीन को रिमूव कर सकते हैं, हम ये जानते हैं। आगे हम चलते हैं। अगला ऑप्शन है ग्रुप। आप देख सकते हैं कि यहाँ मैंने दो विंडोज़ पीसी क्रिएट करे, हम इसे एक ग्रुप में रखना चाहते हैं तो आप एक ग्रुप क्रिएट कर ले। आप ग्रुप में जाइए, ग्रुप, एक नया ग्रुप क्रिएट हो जाएगा। आप मशीन को ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं ग्रुप के अंदर, तो उस ग्रुप में वो पर्टिकुलर मशीन आपको अवेलेबल हो जाएगी। इस ग्रुप को आप रीनेम कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। इस मशीन को हम रीनेम करते हैं और इसका नाम दे देते हैं विंडोज़। आप देख सकते हैं कि विंडोज़ नाम का एक ग्रुप हमने बना दिया है। उस ग्रुप के अंदर ये दोनों मशीन अवेलेबल होगी। अब ग्रुप के अंदर हमें अगला ऑप्शन जो मिलेगा इसको अनग्रुप। इससे क्या होगा कि मशीन आप अगेन अनग्रुप कर पाएंगे। अगले ऑप्शन पर हम आते हैं। अगला जो ऑप्शन दिया स्टार्ट, हम इस ऑप्शन को पहले ही डिस्कस कर चुके। टूल्स, ये भी हम पहले ही डिस्कस कर चुके। शो लॉग, इस ऑप्शन से क्या होगा कि आपकी मशीन में आपने जो भी चेंजेस करे उसके ये लॉग मेंटेन करता है। जैसा आप देख सकते हैं सारे लॉग फाइल हमारे लिए अवेलेबल है। आप चाहे तो इसे यूटिलाइज कर सकते हैं आप एनालाइज करने के लिए।
अगले हम ऑप्शन पर आते। अगला जो ऑप्शन है शो इन फाइल मैनेजर, ये भी हम जानते हैं। आगे हम चलते हैं इसको शॉर्ट, तो आप असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में शॉर्ट कर सकते हैं।